Great Indian News, सदेव आपके साथ, ये आपको दिखाता है भारत का और विश्व का सारा सच गुजरात का सवराष्ट्र, जहां विराजमान है भगवान सोमनाथ और द्वारका में श्री कृष्ण इनहीं के पास जूनागड में स्थित है गिरनार लाखों श्रद्धालूओं की आस्था का प्रतीक और आध्यात्म का ये क्षेत्र जितना खूबसूरत है उतना ही कठिन है लंबी चड़ाई और ठकादेने वाले रास्ते दर्शन को बना देते हैं कठिन श्रद्धालूओं की इस कठिनाई को समझते हुए हमारे प्रधान मंत्री और ततकालीन मुख्य मंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने गिरनार को रोपवे से जूडने का निश्चे किया था जिसे मूर्त रूप मिला मुख्य मंत्री श्री विजय भाई रूपानी के मार्क दर्शन में गुजरात टोरिजम के अथक प्रयासों से ये प्रोजेक्ट है स्टैच्यू अफ यूनिटी तथा मोटेरा स्टेडियम के बाद तीसरा यूनीक प्रोजेक्ट और विश्व का सबसे बड़ा मंदिर रोपवे प्रोजेक्ट जिसकी लंबाई है 2320 मीटर और उंचाई 900 मीटर ख्रमता है 1000 यात्री प्रती घंटे जिसमें कुल 25 कैबिन जिसमें खास फ्लोर ग्लास वाला कैबिन भी है भवनाथ की तलहेटी से अंबाजी की चोटी तक 500 सीडियों का अंतर मात्र आठ मिनिट में पूरा करेगा जिसे बनाया गया है PPP मोड द्वारा 130 करोड रुपयों की लागत से साथ ही गुजरात पवित्र यात्राधाम विकास बोड द्वारा मां अंबा के मंदिर तक पहुँचने तक बुनियादी सुविधा तथा सौंदर्य करण का कारेभी किया गया है इस परियोजना से न केवल श्रद्धालू बलकि परियाटकों को एक गंतव्य के रूप में आकरशित करने और पूरे क्षेत्र के विकास पर ध्यान के इंद्रित किया गया है इन सभी कशुभारंभ करने जा रहे हैं माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी गिर्नार रोखवे आस्था का नया सेतु